शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी पहुँचे थे। PM Modi वाराणसी में रुद्राक्ष सेंटर से बाबतपुर एयरपोर्ट जा रहे थे, लेकिन तभी उनके काफिले के सामने अचानक एक युवक आ गया, जिसे देख सुरक्षा एजेंसियों के हाथ पैर फूल गए। इसे सुरक्षा में बड़ी चूक माना गया, लेकिन अब इस मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। तो क्या है मामला, देखिए रिपोर्ट।
2014 के लोकसभा चुनावों के वक्त बीजेपी ने हर साल दो करोड़ लोगों को नौकरी देने का वादा किया था। लेकिन बीजेपी का ये वादा अब उसकी परेशानी का सबसे बड़ा कारण बन गया है। रोज़गार को लेकर विपक्ष में ही नहीं, आम जनता में भी बीजेपी के खिलाफ गुस्सा बढ़ता जा रहा है और अब लोगों के गुस्से का निशाना PM Modi भी बनने लगे हैं। इसके संकेत पीएम के संसदीय क्षेत्र वाराणसी से ही मिलने लगे हैं। दरअसल वाराणसी में PM Modi के काफिले के सामने अचानक एक युवक ने दौड़ लगा दी थी। पुलिस भले ही इसे सुरक्षा चूक बता रही हो, जबकि युवक को लेकर जो सच्चाई सामने आई है, वो कुछ और ही कहानी बयां कर रही है। युवक का नाम Krishna Gupta है। वो गाजीपुर के जमानिया रोड का रहने वाला है। कृष्णा पहले सेना भर्ती में शामिल हुआ था। उसका रिटर्न सिलेक्शन हुआ, मगर मेडिकल में अनफिट कर दिया गया था। सैन्य मेडिकल टीम के इस निर्णय के खिलाफ कृष्णा कोर्ट चला गया था। वहाँ से मेडिकल की गाइडलाइन ले आया था, लेकिन उसे नौकरी फिर भी नहीं मिली। वजह क्या थी पता नहीं चली। उसने और भी कोशिश की, लेकिन नौकरी नहीं मिली। नौकरी के चलते परेशान कृष्णा PM Modi के काफिले के सामने इसलिए आया कि वो अपनी शिकायत उन तक पहुँचा सके। मामला पीएम की सुरक्षा से जुड़ा था, इसलिए फ़िलहाल विपक्ष ने इस पर कोई कमेंट नहीं किया है। लेकिन जिस तरह से एक बेरोजगार युवक ने पीएम के काफिले की ओर दौड़ लगाई, उससे युवाओं के गुस्से का एहसास बीजेपी को शायद होने लगा हो। db live ki report.